ऑलराइट गाइस, कुछ दिन पहले मैं एक स्टोरी शेयर किया था एंड उस स्टोरी को फाइव थाउजेंड लोगों ने देखा और बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया कि भाई इस ऐप के बारे में हम लोगों को बताओ एंड कैसे हम लोग इस ऐप के अंदर एडिटिंग कर पाओगे, सब कुछ चीज़ एक डिटेल्स में वीडियो बनाओ। सो गाइस, आज मैं आप लोगों को इस ऐप के बारे में बताऊंगा। ऐप का नाम है autodesk sketchbook, कैसे एडिटिंग कर पाओगे सारे चीज़ जानने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखो। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो एक लाइक कर दो, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी दबा दो। सो गाइस, चलिए आज के कमाल की वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, सबसे पहले इस फोटो को शेयर कर लीजिए autodesk sketchbook ऐप के अंदर। गाइस ऐप का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन लिंक पर है, आप लोग बहुत ही इजीली डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। सो गाइस यहाँ पर फोटो ओपन हो चुका है एंड आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। गाइस मैं आप लोगों को मेरे जैसा एडिटिंग करके दिखाऊंगा सिर्फ autodesk sketchbook ऐप के मदद से, जैसे कि स्टोरी पर देखे होंगे, ठीक है गाइस। सो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बहुत ही सिंपल सा इंटरफेस है एंड फोटो भी बहुत ही अच्छा है, ठीक है गाइस। सो यहाँ पर आप लोगों को इस वाले ऑप्शन के अंदर टैप कर लेना है। एक बार टैप करने के बाद गाइस यहाँ पर आप लोगों को एक ब्रश मिल जाएगा, हार्ड इरेजर, ठीक है। इसको सिलेक्ट करके गाइस सेटिंग के आइकन के अंदर टैप कर लेना है। टैप करने के बाद गाइस आप लोगों को नीचे का जो सेटिंग है उसको सत्तानवे परसेंट रखना है और साइज को गाइस अपने मुताबिक से। एंड गाइस आप फोटो को कर लेना है जूम। जूम करने के बाद कुछ इस तरीके से पेंट करना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो व्हाइट कलर में पेंट हो रहा है, लेकिन गाइस थोड़ी देर रुक जाओ, मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे पीएनजी में सेव कर सकते हो, ठीक है। पहले तो आप लोग इरेज कर लीजिए। सो गाइस मैं इरेज कर लेता हूँ एंड थोड़ा टाइम देकर करना है आप लोगों को इरेज, नहीं तो आपका जो फोटो है बहुत ही बेकार लगने वाला है। सो गाइस जितना आपके पास टाइम होगा उतना ही आपका फोटो बेहतर, बहुत ही बेहतर बन जाएगा, ठीक है। सो मैं यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले इरेज करता हूँ और उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस बताऊँगा क्या करना है, ठीक है। सो वीडियो को थोड़ा सा मैं फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। ऑलराइट गाइस, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैं फुल बैकग्राउंड को इरेज कर लिया और इरेज करने के बाद अब आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर आप लोगों को इस वाले लेयर के अंदर टैप करना है, ठीक है। टैप करने के बाद गाइस आप लोगों को नीचे का एक बैकग्राउंड नाम का ऑप्शन दिख रहा है और उसके ऊपर एक आई का आइकन है, इसके अंदर आप लोगों को प्रेस कर देना है एंड आपका जो बैकग्राउंड है कुछ पीएनजी में आ जाएगा, ठीक है। और अब आप लोग इसको सेव कर सकते हो इस वाले ऑप्शन ऑप्शन के मदद से, ठीक है। शेयर और सेव टू डिवाइस कर देना है, सेव हो जाएगा, ठीक है। लेकिन गाइस मैं यहाँ पर बैकग्राउंड को इरेज करूँगा, कंप्लीट एडिटिंग करके बताऊँगा स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। सो वीडियो को लास्ट तक देखो गाइस। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इस वाले ऑप्शन, इसके अंदर प्रेस कर लेना है। प्रेस करने के बाद गाइस आप लोगों को इनपुट इमेज पर टैप कर लेना है। टैप करने के बाद गाइस आप लोगों को यहाँ पर से एक बैकग्राउंड को कर लेना है सिलेक्ट। सो मैं मेरा एक बैकग्राउंड को कर लेता हूँ सिलेक्ट, जैसे कि इस बैकग्राउंड को मैं सिलेक्ट किया और सिलेक्ट करने के बाद जूम कर लेना है, ठीक है, जितना आप लोगों को चाहिए। सो मैं यहाँ पर कुछ इस तरीके से जूम कर लेता हूँ और राइट क्लिक और उसके बाद गाइस आप लोगों को फिर से इस वाले ऑप्शन के अंदर टैप कर लेना है। टैप करने के बाद जो ऊपर वाली लेयर है इसको नीचे ले आना है, ठीक है। सो आप लोग देख सकते हो गाइस जो बैकग्राउंड है फोटो के साथ मैच हो चुका है। एंड ये ट्रिक बहुत ही इजी एंड बहुत ही यूनिक है गाइस। अगर आप लोगों को पहले से ही पता है तो गाइस एक लाइक तो बनता है, अगर नहीं पता है तो नीचे कमेंट करके बताओ नहीं पता है, ठीक है। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बहुत ही बेहतरीन फोटो बन चुका है। एंड अब आप लोगों को मैं बताऊंगा आप लोग कैसे फेस को स्मूथ कर सकते हो। सो गाइस वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखो, सारी चीज़ आप लोगों को मैं स्टेप बाय स्टेप बताने की कोशिश करूंगा। सो गाइस यहाँ पर आप लोगों को टैप कर लेना है। टैप करने के बाद ऊपर स्वाइप करना है और यहाँ से गाइस आप लोगों को इस वाले ब्रश को सिलेक्ट करके सेटिंग को ओपन कर लेना है। और उसके बाद सेटिंग को रखना है one percent one percent, size को अपने मुताबिक से। फोटो को कर लेना है जूम एंड फेस के अंदर कुछ इस तरीके से पेंट करना है। गाइस देखो यहाँ पर पेंट नहीं हो रहा है क्योंकि गाइस जो लेयर है इसको चेंज करना है। तो आप लोगों को फिर से लेयर वाले ऑप्शन के अंदर जाना है और ऊपर वाले लेयर को सिलेक्ट करके कुछ इस तरीके से पेंट करना है और आपका जो फेस है बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा, ठीक है। सो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फेस स्मूथ हो रहा है। एंड ये फोटो का जो फेस है पहले से ही स्मूथ है तो मैं नहीं करूँगा स्मूथ। और उसके बाद बारी आती है हेयर की। गाइस हेयर को बनाने का प्रोसेस भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। सो गाइस फिर से टूल्स वाले ऑप्शन के अंदर टैप करना है एंड लाइब्रेरी, और उसके बाद आप लोगों को जो इस वाले ब्रश है इसको सिलेक्ट करके सेटिंग को ओपन कर लेना है। एंड यहाँ पर आप लोगों को सेटिंग को रखना है ट्वेंटी वन परसेंट और ट्वेंटी वन परसेंट, दोनों को ट्वेंटी वन परसेंट रखना है, ठीक है गाइस। सो यहाँ पर मैं ट्वेंटी वन परसेंट रख देता हूँ एंड रखने के बाद मैं आप लोगों को हेयर को बनाकर दिखाता हूँ, ठीक है। सो गाइस यहाँ पर आप लोगों को जूम कर लेना है, कुछ इस तरीके से हेयर को बना लेना है, ठीक है। सो हेयर बहुत ही इजीली बन जाएगा आपका। आप लोग साइज को बड़ा या छोटा कर सकते हो, लेकिन गाइस इसका जो हेयर है मैं पहले से ही अच्छे से काट के आया हूँ, आप लोग देख सकते हो, तो इसलिए थोड़ा सा अच्छा लग रहा है ऐसे ही। तो मैं नहीं बनाऊंगा हेयर को, ठीक है गाइस। सो ऐसे ही छोड़ देता हूँ, मैं थोड़ा सा बना ही लेता हूँ, ठीक है, कोई बात नहीं। सो मैं बनाकर आप लोगों को दिखा देता हूँ। गाइस हेयर जिस टाइप के है उस टाइप के आप लोग यहाँ पर पेंट पेंट कीजिएगा, नहीं तो आपका जो हेयर है बहुत ही बेकार लगने वाला है, ठीक है। सो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हेयर को मैं बना लिया एंड उसके बाद मैं इस फोटो को कर लूँगा सेव एंड आप आप लोगों को रिटचिंग करके बताऊंगा, ठीक है गाइस। सो रिटचिंग करने के लिए आप लोगों को लाइटरूम ऐप के अंदर जाना है एंड वहाँ पर आप लोग बहुत ही ईजिली रिटचिंग कर पाओगे, ठीक है गाइस। सो यहाँ से मैं जो शेयर वाले ऑप्शन है इसके अंदर टैप करता हूँ, सेव टू डिवाइस, एंड आप आप लोगों को मैं रिटचिंग करके दिखाऊंगा, ठीक है। सो चलिए गाइस लाइटरूम ऐप के अंदर मैं फोटो को ओपन कर चुका हूँ एंड ओपन करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले लाइट को एडजस्ट करना है। तो आप लोगों को लाइट वाले ऑप्शन के अंदर टैप करना है, शेडो को हाई कर देना है, व्हाइट को माइनस की तरफ, ब्लैक को ही माइनस की तरफ और उसके बाद हाईलाइट को ही माइनस की तरफ। एंड आप लोगों को कलर वाले ऑप्शन के अंदर जाना है, मिक्स वाले टूल, और यहाँ से ऑरेंज कलर को सिलेक्ट करके लिमुलेशन को हाई कर देना है और सेचुरेशन को थोड़ा सा माइनस की तरफ, ठीक है गाइस। और उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर डन पर टैप कर देना है, या आप लोग जो शर्ट का कलर है उसे चेंज कर सकते हो, जैसे कि मैं थोड़ा सा कर लेता हूँ चेंज और डन पर टैप करके यहाँ पर से क्लैरिटी को हाई कर देता हूँ।
और उसके बाद थोड़ा सा विग्नेट को माइनस की तरफ एंड यहाँ से गाइस सेचुरेशन सॉरी शार्पनेस को हाई एंड नॉइस रिडक्शन को हाई और आपका जो फोटो है बन जाएगा। सो गाइस आप लोग देख सकते हो बिफोर एंड आफ्टर बैकग्राउंड के साथ कितना अच्छे तरीके से मैच हो चुका है। आज का वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक करो, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करो। So bye bye, thanks for watching, धन्यवाद।